दोस्तों बात करेंगे Deflazacort के बारे में। काफ़ी ज़्यादा फेमस है ये Deflazacort, और क्योंकि ये स्टेरॉइडल ड्रग है तो हर व्यक्ति जानना चाहता है भाई ये है क्या। बीटामेथासोन, डेक्सामेथासोन ये सब जानते हैं, लेकिन Deflazacort क्या चीज़ है, इसको कब इस्तेमाल करना है, कैसे काम करता है, क्या सावधानी रखनी है, डोज क्या होगा, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को आप पूरा देखें जिससे आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। उससे पहले रिक्वेस्ट है दोस्तों कि कोई भी दवा लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूरी है। ये होती हैं एलोपैथिक दवाइयाँ जो कि आपको नुकसान पहुँचा सकती हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों। Deflazacort एक स्टेरॉइडल ड्रग होता है। अब क्या कई लोग मेरे इस, इस प्रोनाउंसिएशन पर बड़ा ध्यान देते हैं, तो मैं स्टेरॉइड बोलता हूँ, ठीक है ना। तो अब जो भी आपको समझना समझ लेना। तो स्टेरॉइडल ड्रग्स होती हैं दोस्तों, ये आ, ये एक ग्लूकोकॉर्टिकोस्टेरॉइड है, ठीक है, एक ग्लूकोकॉर्टिकॉइडल ड्रग है ये। स्टेरॉइड्स होते हैं बहुत तरह तरह के, मिनरलोकॉर्टिकॉइड, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स। तो ये क्या है, एक ग्लूकोकॉर्टिको ग्लूकोकॉर्टिकॉइड है, ठीक है। तो मार्केट में इसकी जो टैबलेट है सिक्स मिलीग्राम, बारह मिलीग्राम, अट्ठारह मिलीग्राम, चौबीस मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल होती है, ठीक है। आपने ज़्यादातर तो छः मिलीग्राम का टैबलेट देखा होगा, ठीक है। तो ये इन स्ट्रेंथ में अवेलेबल होती है। बात करें इसके कुछ फेमस ब्रांड नेम्स की, तो आपने देखा होगा डेफकोट आता है, डेफश्योर आता है, डी एफ जेड आता है, और इंट्राकोट आता है, और कोई कोट कोई कोट आता है, ठीक, कोई कंपनी का है वो कोई कोट के नाम से आता है। तो ये जो Deflazacort है इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? देखो ये जो है डेफ्ला Deflazacort ये एक स्टेरॉइडल ड्रग है। तो जब किसी भी बीमारी का जब कोई इलाज चलता है तो उसके साथ में इसको चलाया जाता है, मेन दवाइयों के साथ। तो इन्फ्लामेशन को कम कर सकता है, ठीक है। सूजन हो कहीं भी हो उसको सूजन को कम करेगा। आरटीआई मतलब कि फेफड़ों में इन्फेक्शन है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, फेफड़ों में एम्फिसेमा हो गया है, फेफड़ों में अस्थमा हो गया है किसी को, वहाँ पे भी दे सकते हैं। टीबी की समस्या है तो वहाँ पे भी इसको चलाया जा सकता है। तो फेफड़ों से संबंधित रोगों में ये अच्छा काम करता है। ऑटो इम्यून डिजीज़ होती हैं कुछ, उनमें भी देते हैं, ठीक है। तो जो ऐसी समस्या होती है जिसमें क्या होता है, बॉडी की सेल्स, बॉडी की एंटीबॉडीज़ खुद को ही मारना शुरू कर देती हैं हमारे बॉडी सेल्स को। तो बहुत सारी समस्या होती हैं, ठीक है, ऑटो इम्यून डिजीज़ में। तो ऐसी समस्याओं को ठीक कर सकते हैं। एलर्जिक रिएक्शन, एलर्जी हो कैसी भी, हल्की एलर्जी से लेकर गंभीर मतलब कि सीवियर एनाफाइलैक्सिस रिएक्शंस तक हो रही हैं, तो एलर्जी को कंट्रोल करेगा, ठीक है। और किडनी, लिवर में इन्फ्लेमेशन उसको ठीक कर सकता है। अस्थमा के मैंने आपको बता ही दिया। तो कोई भी बीमारी हो, जब आदमी को बोलना चाहिए कि इन्फेक्शन है, बहुत ज़्यादा है, गंभीर है और सूजन है, एलर्जी है तब देंगे, इसलिए एक्जिमा में भी चलाते हैं कई बार। एक्जिमा में जब ज़्यादा एलर्जी के कारण खुजली चलती है आदमी को बहुत तेज़, तब Deflazacort को भी लिखा जाता है। ठीक है, बात करेंगे काम कैसे करता है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या हो सकता है। तो देखो भाई, ये है क्या ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। तो ये क्या करता है, जब आप इसको लेंगे तो आपकी बॉडी में ऑलरेडी नेचुरली बन रहे होते हैं ये मिनरल्स, ठीक है ना, स्टेरॉइड्स हार्मोन्स होते हैं बेसिकली, तो ये बन रहे होते हैं। तो ये क्या होगा, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड को बढ़ाएगा। जब ये ग्लूकोकॉर्टिकॉइड आपकी बॉडी में बढ़ेगा तो एक हार्मोन होता है आ, क्या, प्रोलैक्टिन और एस्ट्रोजन, इनको कंट्रोल करता है। ये जो प्रोलैक्टिन है इसी की वजह से दर्द, बुखार, सूजन होता है, बढ़ता है, सूजन बढ़ती है प्रकार से, आप थक जाते हैं, तो ये उसको कम करता है, तो आदमी जल्दी रिकवर करने लगता है, उसकी समस्याएं दूर हो जाती हैं। ठीक है, तो ये है क्या इसका काम करने का तरीका, सिर्फ और सिर्फ ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स को बढ़ाएगा और ये प्रोलैक्टिन और एस्ट्रोजन को कम करेगा। बात करेंगे सावधानियों की, क्या सावधानी रखना चाहिए अगर आप Deflazacort ले रहे हैं तो। देखो, प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स को तो देना नहीं है, जाहिर सी बात है। गर्भवती महिलाएं और बच्चे को दूध जो पिलाती महिला उसको नहीं देना है। डायबिटीज़ में हाँ पूछना है, डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं दिया जा सकता। थायराइड में भी नहीं दिया जा सकता। ठीक है, बात करेंगे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स की, तो बुखार आ सकता है, हाइपरटेंशन मतलब कि ब्लड प्रेशर थोड़ा बढ़ सकता है, ठीक है, पेशाब में जलन हो सकती है और सांस लेने में तकलीफ हो सकती है, थकावट हो सकती है। यही इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं। दोस्तों अब बात करेंगे इसके डोज की कि डोज क्या हो सकता है। बच्चों में इसका डोज जो होता है 0.25 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से दिया जाएगा। ठीक है, तो आप मल्टीपल करेंगे तो बच्चे का वजन के हिसाब से आप डोज निकाल सकते हैं, 0.25 मिलीग्राम पर केजी। ठीक है, बड़ों की बात की जाए तो इसका 6 मिलीग्राम का टैबलेट दिन में 3 दी जा सकती है, मतलब कि मैक्सिमम डोज जो है आप दिन भर में 18 मिलीग्राम दे सकते हैं, डिवाइडेड करके, इकट्ठा नहीं देना है, सुबह शाम, सुबह दोपहर शाम। और ज़रूरत पड़ने पे मैक्सिमम डोज 120 मिलीग्राम का दिया जा सकता है, क्योंकि इसकी स्ट्रेंथ 24 मिलीग्राम तक की भी आती है कि सुबह शाम 24-24 भी दे सकते हैं। ठीक है, तो यही है दोस्तों क्या Deflazacort, जो कि एक ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स है, जो कि आपको एलर्जी में, इन्फ्लेमेशन में दे सकते हैं, जिससे आपको आराम मिलेगा और जो दूसरी दवाइयों के इफेक्ट को बढ़ाएगा। ठीक है, तो वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ से लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे वीडियो आपको और समय समय पर मिलते रहेंगे। तो आप देख रहे थे Gyanear, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।